अंकित गुपता हमारे समबाद दाता डाजसान जेल से लगातार जुड़े हुए हैं अंकित कब तक रहाई की कौपी बहाँ पर पहुंच जाएगी किस तरह की उमीद क्योंकि तलवार दंपती के वकील ने कहा है कि शाम चार बुजे तक उनकी रहाई हो सकती है जो अदालती प्रक्रिया है वो यही कहती है कि जब यह एलावाद हाई कोड या किसी भी हाई कोड का फैसला आता है तो उसकी एक कौपी भेजी जाती है जेल में और दूसरी कौपी जाती है उस निशिली अदालत के पास में जहां से दोशी करार दिया जाता है तो ऐसे में निशली अदालत के पास में जब वो आरेश की प्रती पहुंचेगी तो वहां से एक रिलीज ओडर जारी होता है रिलीज ओडर की कौपी पहुंचती है इस जेल में यानि कि डासना जेल में जहाँ आप यह मौजूद है जेल से रिहाई जिस तरीके से अभी हमने वाडन का इपी इंटर्वीव सुना तो मैं भी आपको वही याद दिलाने जाओंगा कि जब मैंने भी उनसे बात की थी तो उनका यही कहना था रेश और उपुर तलवार का जब जेल जाने से पहले कि वो घटना है जब मैंने उनका इंटर्वीव किया था उस और उनका एपी यह कहना था कि उनकी यह लड़ाई है अपनी बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए हाला कि जब CBI ने क्लोजर रिपोर्ट दाकिल की थी तो उनका यह कहना था कि यह लड़ाई यहां खट नहीं होगी ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे